Balsam, a gardener planted 321 trees in rows such that the number of rows was equal to the number of plants in each row. Fine the number of rows. यहां पर हमें number of rows find out करनी और in प्रेक्षन के इतर क्या दिए नवर अपर नॉबर अफ रो थे. वो किसके के विले है नमबर अफ प्लांट्स इंटेके एक रोगे जितने प्लांट्स है तो नहीं कहा उसके लिए रोग जाए उसके तो सोल्ड करने के लिए तो पीक वंसेट हम इसमें यूज करेंगे लॉंग डिवीजन मैथटड और मियाप पर लूज करेंगे लॉंग डिवीजन मैथटड सोन फिशन के लिए तरह में जो गीवन है तोटल नमबर अप थ्रीज कितने हैं टोटल नमबर अप प्लांट टोटल नमबर अप प्लांट्स कितने हैं टीन हंडर्ट वंट्वन so let doing a let the number of the total number of trees total number of trees even a fifteen hundred twenty-on So, let number of trees planted in a garden for each row, for each row. कितने हैं हमारे पास? Let's suppose x के लिए तो यहां से हमारे पास पास पहलेगा, this implies number of rows in the garden, कितने हो भी? Let's suppose x है. So, therefore, total number of trees in the garden, कितने हो जाएं हमारे पास? x into x जाएं, that is x square. और यह हमारे पास की सिक्वाल है, this implies x square is equal to 1521 की सिक्वाल की सिक्वाल है. तो पर यह सिक्वाल 9, 7 हो जाएगा, तो 6 हो जाएगा, 621, 3rd 3 कितना हो जाएगा, 9, 9 times हमारे दिविसिपल हो जाएगा, 9 9 जा 81, 9 जा 80, यहां से हमारे पास घृट कितना जाएगा, 360,िकतना जाएगा हमारे पास? 622, this is 3 x value कितने आगा हमारी इंध मारी 13 अगयी, तो इसने अगर हैं, चो नमब ऑक हो जूखे अबरो फूरोज होंगे हमान पास 39 प्रोपी इंडिस्टी डिवाल पास्टोंगे थैंक्यू